Hello everyone, good evening, कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, रीजनिंग की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, इससे पहले बता दूं, और भी अगर आप लोगों को क्लासेस देखनी है तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में आपको सारी की सारी क्लासेस मिल जाएंगी। GK, Hindi, reasoning and subject ability and current affair की क्लासेस मिल जाएंगी। यहाँ पर डेली क्लासेस के टाइमिंग आप सब लोग देख सकते हैं। तो पंद्रह जून को आपका एग्जाम है, छः जून को आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा और तैयारी में आप लोग लगे रहें ज़ोरों से, ठीक है। और ये दो दिन और मौका है आप लोगों के लिए, वन सिक्सटी वाला पीडीएफ आप लोग परचेज कर सकते हैं। दो दिन के बाद इसे बंद कर दिया जाएगा, तो फटाफट परचेज कर लें। वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ। कोई भी समस्या आ रही है तो आप लोग हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। Seven nine zero five six three two five double three पे आप लोग हमें व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। जैसे पेमेंट वगैरह आपका हो जाता है तो पीडीएफ आप अगर आप लोग नहीं डाउनलोड कर पाते हैं तो आप लोग हमें यहाँ पे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि समय आपका मैं बर्बाद नहीं करना चाहता हूँ। और ये मैराथन वीडियो अगर आप लोग नहीं देखें तो जाके देख लेना, डेढ़ बजे वाली है, ठीक है। चलिए, सबसे पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है। मैं परसों मैं क्लास में बोला था कि जिनके पास भी जो है रीजनिंग का मटेरियल वगैरह नहीं है तो मैं पीडीएफ आपको सेंड कर दूंगा। तो अभी इसी पीडीएफ को मैं आपको सेंड कर दूंगा, ठीक है। मतलब इसमें मैं कुछ क्वेश्चन सॉल्व करवाऊंगा, कुछ क्वेश्चन नहीं सॉल्व करवाऊंगा, तो आप लोग अपने से सॉल्व कर लेना। आंसर भी आपको लगा दूंगा इसमें, ठीक है, पूरा सोल्यूशन के साथ। चलिए, तो Telegram Channel को ज्वाइन कर लें। Telegram Channel का नाम है Education With sahil. इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ, फटाफट ज्वाइन हो जाएगा। चलिए, जिस प्रकार प्रतिमा का संबंध मूर्तिकार से है तो कपड़े का संबंध किससे होगा ये आपको बताना है। फटाफट आंसर करेंगे। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। चलिए बताइए, जिस प्रकार प्रतिमा का संबंध मूर्तिकार से है उस प्रकार कपड़े का संबंध किससे हो जाएगा? दर्जी से हो जाएगा, ठीक है। कैसे होगा? मतलब प्रतिमा जो है मूर्तिकार बनाता है, उसी प्रकार कपड़े कौन बनाता है? तो दर्जी ही बनाता है। तो पहला का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, बहुत अच्छे। दो हज़ार तेईस में बेहतरीन होंगे साथ अगर आपको बीएड में एडमिशन लेना है, सरकारी सीट लेना है, एग्जाम पास करना है, तो बस इसी चैनल को सब्सक्राइब करें। इधर उधर आपको अब टाइम वेस्ट करने की आवश्यकता नहीं है। चलिए, इसमें विषम संख्या का चयन करना है। जैसे यहाँ पे तीन सौ तिरालीस है, सात सौ उनतीस है, पाँच सौ बारह, एक सौ चौवालीस है, तो इसमें विषम कौन सी है आपको बताना है। बताइए भाई सब लोग, सभी लोग आंसर बताएंगे। तो इसमें देखिए सात सौ उनतीस, पाँच सौ बारह, तीन सौ तिरालीस, ये सब क्या है? एक मतलब घन संख्याएं हैं। एक सौ चौवालीस आपका घन नहीं है, ये स्क्वायर है, आपका वर्ग संख्या है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, बहुत अच्छे। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है, ये इसमें से विषम आपको बताना है। प्लेटफॉर्म हो गया, पार्क हो गया, बंदरगाह हो गया, बस स्टैंड हो गया, तो इसमें विषम कौन सा है ये आपको बताना है। सभी लोग आंसर करेंगे। सभी को गुड इवनिंग भाई, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दो सभी अच्छे।
तो यहाँ पे देखिए अलग जो आपका विषम है वो है बंदरगाह। बंदरगाह क्यों विषम है? क्योंकि ये एक क्या है, जल स्थल है। बाकी सभी आपके जैसे प्लेटफॉर्म हो गया, पार्क हो गया, बस स्टैंड हो गया, ये सभी क्या है, थल स्थल है आपके, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख सकते हैं। चलिए ये इसका उत्तर बताइए सभी बच्चे। चलिए यदि एक कूट भाषा में इसको जो है ये ऐसे लिखा जाता है तो इसको फ्रांस को कैसे लिखा जाएगा ये आपको बताना है। फटाफट आंसर करेंगे। वर्णमाला से कम से कम तीन क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे और रीजनिंग हो गया एंड लैंग्वेज हो गया। जितना आप लोग इसमें प्रैक्टिस कर लें उतना सही है। अभी आपके पास तैयारी करने का समय है, पर्याप्त समय है। आज दो जून ही है, एलेवन डेज अभी आपके पास बाकी हैं। जैसे ए का जो है मान वन होता है, बी का जो है दो होता है, सी का तीन होता है, तो सब याद कर लीजिए जेड तक। और अपोजिट भी याद कर लीजिए, जैसे ए का अपोजिट जेड, बी का वाई, सी का एक्स होता है, ठीक है, डी का डब्ल्यू हो गया। तो ये सब अपोजिट आप लोग याद रखिए। जैसे जी का सेवन हो गया, ई का फाइव हो गया और आर का अठारह हो गया, तो एफ की वैल्यू कितनी होती है, मान कितना होता है, मतलब अंक, तो एफ का क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, कामा लगा दीजिए। आर का कितना हो जाएगा, अठारह हो जाएगा, ठीक है। ए का कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। एन का कितना हो जाएगा, चौदह हो जाएगा। सी का तीन, ई का पाँच, तो छः अठारह एक चौदह तीन पाँच, तो किसमें है बताइए सभी लोग, ये वाले में आपका बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए ए वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, बिल्कुल सरल प्रश्न था। चलिए बिल्कुल सरल प्रश्न था। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, शब्द कारपोरेट में अक्षरों में कितने ऐसे जोड़े हैं जिनमें प्रत्येक के बीच शब्द में उसी अनुक्रम में उतने ही अक्षर हैं जितने अंग्रेजी वर्णमाला में होते हैं। यहाँ पे मैं अच्छे से बड़ा बड़ा कॉर्पोरेट लिखे दे रहा हूँ, कॉर्पोरेट। अब सभी बच्चे आंसर करेंगे कि कारपोरेट में अक्षरों के ऐसे कितने जोड़े हैं जिनमें प्रत्येक के बीच शब्द में उसी अनुक्रम में उतने ही अक्षर हैं जितने अंग्रेजी वर्णमाला में होते हैं। फाइव का जवाब देने के प्रयास करेंगे सभी लोग। बहुत ही अच्छे। एक तो देखिए इसमें मैं कलर चेंज किए दे रहा हूं, एक तो आपका ये बन जाएगा ओ पी, ठीक है, एक ये बन गया आपका, ठीक है, ऐसे मैं लिखे दे रहा हूं, एक हो गया। अब बताइए एक कौन सा हो जाएगा, एक ये बन जाएगा, आर के बाद एस टी, तो ये आपका बन गया एक, एक और बन गया, ठीक है, आर एस टी। और बताइए आप लोग, एक ये बन जाएगा, देखिए पी के बाद क्यू आर एस टी ये बन जाएगा एक, एक और बन गया, तीन बन गए, एक जोड़े और बताइए कौन सा बनेगा इसमें, एक ये बन जाएगा पी क्यू आर, ये वाला बन जाएगा, ठीक है। तो चार जोड़े आपके बनेंगे इसमें, ठीक है, चार जोड़े। चलिए आगे चलें, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है, सभी बच्चे इसका आंसर करेंगे। ये इसको जो है किसी कूट भाषा में ऐसे लिखा जाता है, तो इसको जो है किस प्रकार लिखा जाएगा ये आपको बताना है। सिक्स का जवाब देने का प्रयास करेंगे। बिल्कुल सरल प्रश्न है और सभी बच्चे वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो। लाइक करने का कोई भी पैसा नहीं लगता है, बस मोटिवेशन अंदर से मिलती है आप लोगों के लिए मेहनत करने के लिए। सभी लोग आंसर करें भाई, बहुत ही सरल सा प्रश्न है। चलिए इसे सॉल्व करें। जैसे यहाँ पे देखिए I N H I B I T I O N लिखा है, ठीक है। तो आई का कोड यहाँ पे क्या देखिए, यहाँ पे आई का कोड क्या है, इधर से देखिए तीसरे नंबर पे आई है, इधर से तीसरे नंबर पे क्या है, दो है, तो इसी से आपको जो है उठाना है, ठीक है, दो हो जाएगा। एन का क्या हो जाएगा, एन लास्ट में है, लास्ट में क्या है यहाँ पे, तो एन का कोड पाँच है, तो एन का कोड यहाँ पे पूछा है तो पाँच हो जाएगा, ठीक है। तो इसी प्रकार आपको एच का बताना है। एच का देखिए यहाँ पे चौथे नंबर पे है ना, तो चौथे नंबर पे यहाँ क्या क्या है, तीन है, तीन आ जाएगा। दो सौ तिरपन, ये तो आपका होगा नहीं, ठीक है। अब इन तीनों में से छाटना है आपको। आई का देखिए, आई इधर लास्ट में तीसरे नंबर पे से था तो दो आ जाएगा। बी का देखिए, बी यहाँ पे था ना, एक दो तीन चार पाँच छः, छठवें नंबर पे है आपका ना, तो छठवें नंबर पे यहाँ पे क्या है, एक है, तो एक आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे टी, तो टी यहाँ पे देखिए इधर से चौथे नंबर पे है ना किनारे से, तो यहाँ पे चौथे नंबर पे क्या है, चार, चार आ जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या बचा, आई, तो आई का फिर कोड क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, ठीक है ना। अब बचा ओ, ओ का कोड यहाँ पे देखिए क्या है, जीरो है, तीसरे नंबर पे जीरो हो जाएगा। बचा एन, एन लास्ट में है, फिर पाँच हो जाएगा, ठीक है। पच्चीस बत्तीस, पच्चीस बत्तीस चौदह दो सौ पाँच, ये वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, सिक्स का ए, ठीक है, ये वाला सही होगा, ये वाला, ठीक है। पच्चीस बत्तीस चौदह दो सौ पाँच, एक मिनट मेरे आंसर में कुछ और निकल के आ रहा है, यहाँ पे एक मैंने लिखना भूल गया था, दो, ठीक है, दो लिखना भूल गया था, ठीक है। अब सही है आपका डी वाला सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बहुत ही अच्छे। अगला प्रश्न है, कुछ समीकरण किसी विशेष प्रणाली के आधार पर हल किए गए हैं, इसी आधार पर हल ना किए गए समीकरण का उत्तर ज्ञात कीजिए। एक कोड मैं भूल गया था, उसके लिए सॉरी, ठीक है। सभी बच्चे आंसर करेंगे भाई।
बिल्कुल सरल प्रश्न है। सात गुणे आठ गुणे तीन बराबर आठ सौ तिहत्तर यहाँ पे लिखा गया है और पाँच गुणे नौ गुणे चार बराबर क्या लिखा गया है, नौ सौ चौवन लिखा गया है। तो यहाँ पे दो गुणे सात गुणे पाँच बराबर क्या हो जाएगा, बताइए भाई सब लोग। अब देखिए यहाँ पे बीच में आठ था ना, तो इसको फर्स्ट में ला दिया गया, तो सात को हम पहले ला लेंगे। अब देखिए ये पहले वाले को बीच में कर दिया, तो पहले वाले को हम बीच में कर देंगे, बचा आपका पाँच, सात सौ पच्चीस आपका हो जाएगा। डी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया होगा, होप करता हूँ। तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दो। चलिए Telegram Channel को आप लोग ज्वाइन कर लिए हैं ना, चलिए बहुत अच्छे हैं। यहाँ पे आप लोग सॉल्व करिए इसे। दिए गए समीकरण को संतुलित करने पर ये स्टार चिन्हों को प्रतिस्थापित करने के लिए गणितीय चिन्हों का सही क्रम चुनिए। सभी लोग आंसर करेंगे, आठवां का जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो इसमें आपका देखिए ये वाला सही होगा, चेक कर लेते हैं। छः गुणे पंद्रह हो जाएगा, फिर भागे आपका दस हो जाएगा, फिर प्लस आपका तीन हो जाएगा, बचा आपका बराबर बारह, बारह बराबर बारह आना चाहिए आपका, ठीक है। चलिए सॉल्व कर लीजिए, छः हो जाएगा। जब दस से हम पंद्रह में भाग देंगे तो वन पॉइंट फाइव आएगा भागफल, ठीक है। उसके बाद प्लस का तीन, अब इसे सॉल्व कर लीजिए, छः का गुणा इसमें करेंगे तो कितना आ जाएगा, नौ आ जाएगा, ठीक है। प्लस बचा आपका तीन, नौ तीन कितना होता है, बारह, तो बारह बराबर बारह आ गया ना, तो यही आपका सही हो जाएगा, ठीक है। एक बार इन सभी प्रश्नों को एक बार खुद से जरूर लगाइएगा, प्रैक्टिस करिएगा, जितना हो सके उतना प्रैक्टिस करिएगा, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। इसमें यहाँ पे प्रश्नवाचक की जगह पे क्या आएगा, जैसे यहाँ पे दो सौ अट्ठासी है, पाँच सौ बीस है, तीन सौ चौरासी है, तो सबसे पहले इसको पता करिए ये कैसे आया। नाइन का जवाब देने का प्रयास करेंगे सभी लोग। बहुत अच्छे। जैसे यहाँ पे देखिए दो सौ अट्ठासी है ना, दो सौ अट्ठासी है यहाँ पे। अब दो सौ अट्ठासी में किया क्या गया है, यहाँ पे देखिए ये बारह और गुण तीन, तो बारह तीन छत्तीस हो गया। छत्तीस से जब इसको दो सौ अट्ठासी को डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे आठ ही निकल के आएगा। ये आठ कैसे आया, ये दो सौ अट्ठासी को छत्तीस से डिवाइड किया गया है। उसी प्रकार जैसे यहाँ पे पाँच सौ बीस है तो तेरह गुणे पाँच, तेरह पचे पैंसठ, पैंसठ से यहाँ पे पाँच सौ बीस को डिवाइड किया गया है, तभी यहाँ पे क्या आया है, आठ आया है। डिवाइड कर लीजिए, जैसे पैंसठ है तो आठ का गुणा कर लीजिए, आठ पंचे चालीस, आठ छंग अड़तालीस, चार बावन, पाँच सौ बीस है ना। उसी प्रकार यहाँ पे सोलह छक्का छियानवे हुआ, छियानवे को छियानवे से जो है तीन सौ चौरासी को डिवाइड कर देना है। तो जब छियानवे से तीन सौ चौरासी को डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे क्या निकल के आएगा बताइए सभी लोग।
चार आ जाएगा, ठीक है। तो ए वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यहाँ पे चार आएगा, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे, ये आप लोगों के लिए होमवर्क है, इसका जवाब दीजिएगा। बाकी यहाँ पे सारे क्वेश्चंस मैं लगा दिया हूँ, ये देखिए बहुत सारे क्वेश्चन हैं, आप लोग प्रैक्टिस करिएगा, खूब प्रैक्टिस करिएगा। इसका आंसर भी नीचे मैं दे दिया हूँ, ठीक है, बट आंसर आप लोग तभी देखिएगा जब आपको ना आए, ठीक है। ये सारे के सारे आंसर मैं दे दिया हूँ, ठीक है, ये सारी सीट लगा दिया हूँ आंसर की। चलिए, तो ये आप लोगों के लिए था <clears throat> मैटर, पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगी जैसे ही क्लास इसकी ख़त्म होगी, ठीक है। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कल से जो क्लास होगी रीजनिंग की उसमें क्वेश्चन मैं बढ़ा दूंगा, ठीक है। तो चलिए thank you so much. Channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना ताकि जो भी UP B.Ed entrance exam की अपडेट आई वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। Thank you so much. इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि सभी बच्चों के पास जो है वीडियो पहुंच सके। और 160 वाला Crash course भी परचेज कर लीजिएगा अगर आपका सिलेबस कंप्लीट हो गया है तो रिवीजन के लिए रामबाण नोट्स है हमारा, वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ। Thank you so much, bye bye, take care. Revision करें, खूब प्रैक्टिस सेट लगाएं।